पहला प्रश्न है, सब फूल बन गए? हाँ, फूल बने हैं। कौन-कौन फूल बन गए? आज मुरली तो सुनिए ना, मुरली के हिसाब से कौन-कौन फूल बन गए? उठाओ हाथ। अच्छा, फूल बनना चाहते हैं, खुशबूदार फूल बनना चाहते हैं, वो हाथ उठाओ। अच्छा, चाहते हैं, चलो। <laughs> अच्छा, दूसरा प्रश्न, कौन-कौन परवाने बनना चाहते हैं? है ना, परवाने माना समझे ना, जो जीते जी मरते हैं, है ना। क्यों पूछ रही हूँ? क्योंकि फूल सबको बनना है, परवाना नहीं बनना है, ठीक है ना। <laughs> परवाना बने बिना फूल कैसे बनेंगे, है ना। सारी बात वही है, है ना। मैं मेरा भी रखना है और बाबा का भी बनना है, तो वो नहीं हो सकता, है ना। सारी बात वहीं पे ही आती है। इसलिए आज बाबा हमें कहते फूल कहो परवाना कहो, बात एक ही है, क्योंकि दोनों इंटरकनेक्टेड हैं। अगर परवाना नहीं बनेंगे तो फूल कैसे बनेंगे? अब इसको थोड़ा समझेंगे आज। परवाना बनना माना ये जो देह है, देह के संबंध है, पुरानी दुनिया है, इसमें जो हमारा मैंपन मेरापन है उसको हमें समाप्त करना होगा, है ना, और तेरा करना होगा, है ना। मैं बाबा का, बाबा मेरा, और बाबा का सब कुछ, है ना। जब तक बाबा का नहीं करेंगे तो बुद्धि का ताला नहीं खुलेगा, विचार सागर मंथन नहीं होगा, है ना। विचार सागर मंथन क्या, मुरली सुनाई दे उसके लिए भी पवित्रता <laughs> चाहिए। विचार सागर मंथन तो दूसरी बात है, मुरली तो सुनते हुए सुनाई नहीं देती। मुझे एक अभी माता कह रही थी पीछे, सुबह से चार बार पढ़ चुकी हूँ, एक लाइन भी याद नहीं रहती है, है ना। चार बार मुरली पढ़ चुकी हूँ, एक लाइन भी याद नहीं रहती है। <laughs> तो क्यों याद नहीं रहती? बुद्धि का क्या हाल हो गया है, है ना। लेकिन बाकियों के लिए कहेंगे उन्होंने कहा भी नहीं लेकिन मैंने सुन लिया, है ना। कोई कुछ कहता नहीं है तो भी उसके मन की बात भी पढ़ लेते हैं, लेकिन बाबा यहाँ मुरली चलाता रहता है, सुनाई नहीं देती। तो ऐसी बुद्धि के साथ कैसे खुशबू आएगी? अब रूहानियत की खुशबू तो तब आए ना जब ज्ञान का विचार सागर मंथन हो। अब विचार सागर मंथन की जगह उल्टा क्या चल रहा है, पर चिंतन पर दर्शन, तो फिर वो वाली बदबू भी आती रहती है, है ना। इसीलिए बाबा कहते हैं खुशबूदार फूल बनना है तो परवाना बनना पड़ेगा, है ना। और परवाना कैसे बनते हैं? जब तक हम मैं और मेरा, है ना, अभी हमारा सब कुछ कहाँ लग रहा है ना, हमारा सब कुछ, हमारे जीवन किसके लिए है? वहाँ जहाँ मैं और मेरा है ना, हम समझते हैं हम उन्हीं के हैं और हमारे सब कुछ वहाँ लग रहा है। लेकिन जब हम समझेंगे मेरा बाबा, बाबा मेरा और मैं बाबा का, और बाबा का कार्य सो मेरा कार्य, है ना, मैं बाबा का, बाबा मेरा, और बाबा का कार्य सो मेरा कार्य। बाबा इस विश्व को परिवर्तन करने आए हैं, बाबा इस दुनिया को पतित से पावन बनाने आए हैं। उसमें बाबा कहते तुम्हारा तन मन धन तीनों चाहिए, है ना। अगर मेरा मन या तन या धन सिर्फ लौकिक में, मैं और मेरे में फंसा हुआ है, तो फिर है ना कहाँ बाबा का। और जहाँ मर्जीवा नहीं बने हैं, मैं बाबा का, बाबा मेरा नहीं है, है ना, कुछ भी कणा दाना कुछ भी नहीं, सेवा कुछ भी नहीं है, संकल्प भी कुछ भी नहीं है, तो फिर वहाँ कहाँ विचार सागर मंथन होगा। क्योंकि देखो कितनी बड़ी बात है, हम मुरली रोज़ सुनते हैं पर विचार सागर मंथन क्यों नहीं चलता? इसीलिए नहीं चलता क्योंकि परवाने नहीं बने हैं, जीते जी नहीं मरे हैं, है ना। बाबा कहते हैं कि कोई भी काम करते हैं, लौकिक भी काम करते हैं, नौकरी पे जाते हैं, भोजन बनाते हैं, है ना, वृत्ति क्या होनी चाहिए कि मेरा सब कुछ बाबा का है। और वृत्ति में फिर मनसा वाचा कर्मणा सेम भी होने चाहिए। ऐसा नहीं बस कहें बाबा का है और प्रैक्टिकल में कुछ नहीं।
है ना। तो जहाँ मैं बाबा का बाबा मेरा होगा और बाबा का कार्य मेरा कार्य होगा, तब तो उसमें से पुण्य की कमाई होगी, वरना सब कुछ कर रहे हैं सारे दिन, लेकिन जहाँ मैंपन मेरापन है वहाँ सिर्फ बोझ आ रहा है, है ना। सब कुछ कर रहे हैं और बोझ आ रहा है, क्योंकि मैंपन मेरेपन से कर रहे हैं। आज व्यक्ति को पूछो पचास वर्ष की उम्र में, साठ वर्ष की उम्र है में, तो वो किन बातों को लेकर रोता है, है ना। मैंने इसका इतना किया, उसका उतना किया, फलाने का इतना किया, और कह कह के रोता है। क्यों किया तो रोता क्यों है? कर्म से तो सुख मिलना चाहिए ना, लेकिन सारे कर्म मैंपन मेरेपन से हो रहे हैं, है ना। तो बाबा कहते हैं उन कर्मों से दुख ही मिलता है। वो सारे कर्म कल भी जैसे ना उन कर्मों को ही कूटेंगे, इसका इतना किया, उसका उतना किया, आज इस कारण दुख है, उस कारण दुख है। तो बाबा कहते लेकिन मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम मेरे बनो, है ना, बाबा का बनो, बाबा के कार्य को अपना कार्य समझो, कर्मयोगी बनो हर हर बात में, है ना। मैं बाबा का, बाबा के कार्य के लिए मैं ये कर रहा हूँ। जब इस प्रकार से चलेंगे ना, परवाना बनेंगे, तब जाकर बुद्धि का ताला खुलेगा। देखो जो मैंपन मेरेपन वाला होता है ना, उसको सारे दिन चिंता रहेगी, फिक्रात रहेगी, है ना, मैंपन सताता रहेगा। क्यों? क्योंकि वो लाइट होकर कोई कार्य नहीं कर सकता। जब मैंपन मेरापन है तो सारे दिन मन बुद्धि उसी में बिजी है, विचार सागर मंथन करेगा कब? <laughs> उसको तो फुर्सत ही नहीं है, उसके तो मन बुद्धि बहुत बिजी है, है ना। जब तेरा कहेंगे, जब बाबा को, है ना, मैं बाबा का बाबा मेरा, है ना, तब जाकर तो मन बुद्धि फ्री होंगे, तब तो विचार सागर मंथन होगा। वरना क्या है, कभी व्यक्तियों का चिंतन, कभी परिस्थितियों का चिंतन, कभी कोई चिंतन, और ये सारा चिंतन क्या है, व्यर्थ चिंतन, ईगो बेस्ड चिंतन। जहाँ मैंपन मेरापन है वहाँ ये सारा व्यर्थ चिंतन चलता रहता है, जिसका उल्टा फल निकलता है, है ना। क्योंकि कोई भी चीज़ चिंता से करेंगे तो उसका क्या फल निकलेगा, है ना। चिंता में क्या करते हैं, चिंता में नेगेटिव इमेज बनाते हैं, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए, यहाँ अड़चन ना पड़ जाए, वहाँ विघ्न ना आ जाए। और विज्ञान भी कहता है और बाबा भी कहते हैं, संकल्पों से सृष्टि बनती है, है ना। आइंस्टाइन ने कहा, your imagination is your preview to the future.
जो आप सोचेंगे वो होगा। तो ये जो सारी चिंता और चिंतन करते हैं, है ना, ये सोच के कि हम कुछ अच्छा कर रहे हैं <laughs> और जहाँ मैंपन मेरापन है वहाँ चिंता और चिंतन ना हो ऐसा नहीं हो सकता। सारा व्यर्थ चिंतन चलेगा, चिंता होगी, भय होगा, और उस कारण से हमारे अपने कार्य को कर भी रहे हैं और नेगेटिव एनर्जी भी दे रहे हैं। जैसे कि उसी डाल पर बैठे हैं और उसी को काट रहे हैं, है ना। बच्चा भी है, देखो, है ना, उसकी कोई भी चीज़, उसकी पढ़ाई, उसकी हेल्थ, कोई भी चीज़ अगर थोड़ी भी ऊपर नीचे होती है तो हमारी बुद्धि कहाँ जाती है? जो चीज़ ऊपर नीचे उसी पर। और जैसे जैसे हमारी उस पर अटेंशन जाता है, वो जो बुराई है, वो जो कमज़ोरी है, वो बढ़ती जा रही है। इसलिए क्योंकि हम उसको अपने ध्यान की शक्ति से सींच रहे हैं, है ना। लेकिन बाबा कहते हैं ये सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन जो मैं कहता हूँ ना छोड़ो तो छूटो, वो नहीं करते। तो ये जो अपने अंदर मर्जीवापन, जब बाबा आया है तो मैं आत्मा हूँ, मेरे सर्व संबंध बाबा से है, मैं बाबा का हूँ, मुझे अभी बाबा का बनकर एक जन्म चलना है, है ना। बाकी सब कुछ संभालना है, लेकिन कैसे? कर्म योगी बनकर, बाबा की याद में रहकर सब कुछ संभालना है, लेकिन किसी में मैंपन मेरापन नहीं है, है ना। हम इंस्ट्रूमेंट हैं लेकिन हम जिम्मेवार नहीं हैं। हम करते हैं पर हम चिंता नहीं करते, उसकी जिम्मेवारी नहीं उठाते, है ना। हम हर चीज़ करनी है, नौकरी भी करनी है, घर भी संभालना है, बच्चों को भी संभालना है, लेकिन सब कुछ करते हैं ना, बाबा के बच्चे समझ के संभालना। नौकरी हम बाबा के कार्य के लिए करते हैं, हर चीज़ बाबा को याद करके, बाबा का समझ के, निमित्त स्वयं को समझ कर करना। तो बाबा कहते हैं ये होता है मर्जीवा जन्म। पुराने जन्म की स्मृतियों से मर गए। पुराने जन्म में जो इससे पहले है ना, ज्ञान से पहले जो हम जिस संबंध से रहते थे वो संबंध भूल गया है। अब अब क्या है, बाबा का बच्चा बाबा का कार्य, उस आधार से उसे संभालते हैं, है ना। हम भी तो संभालते हैं ना बाबा की सेवा, ऐसे ही वो भी बाबा की सेवा समझ के संभालना है और बाबा की श्रीमत पर पूरा अटेंशन देना है। जो बाबा की श्रीमत है कि सिर्फ हद का कार्य नहीं, बेहद का कार्य भी। बाबा ने मुझे एक हद की जिम्मेवारी दी है, एक बेहद की दी है, तो दोनों को मुझे बैलेंस करके चलना है। और जब ऐसा होगा ना तो हमारे मन बुद्धि बिल्कुल फ्री होंगे।
और जब मन बुद्धि फ्री होंगे तो फिर उसमें क्या चलेगा? जब तो पुरानी दुनिया का चिंतन नहीं चलेगा तो नेचुरल है कि ज्ञान का विचार सागर मंथन चलेगा। और ज्ञान का विचार सागर मंथन जितना चलेगा, ज्ञान से, ज्ञान के बीज से पवित्रता, सुख, शांति की खुशबू आनी ही आनी है, है ना। ज्ञान से पवित्रता, सुख, शांति, स्नेह की खुशबू आती ही आती है। अगर ज्ञान का चिंतन मंथन चलेगा तो आत्मा से जो खुशबू आएगी, जो वाइब्रेशन होगी, वो शांति की, सुख की, रूहानी स्नेह की होगी। तो सारे दिन हमारा जो विचार सागर मंथन है वो चलना चाहिए। और विचार सागर मंथन में ज्ञान की मुख्य पॉइंट्स क्या है? आत्मा, बाबा और ड्रामा, है ना। जब यज्ञ की स्थापना हुई तो पहला पहला पुरुषार्थ क्या था जो ब्रह्मा बाबा ने किया, है ना। ब्रह्मा बाबा ने क्या पुरुषार्थ किया? सारे दिन मैं आत्मा हूँ, जशोदा आत्मा है, पालू आत्मा है, <laughs> है ना। सारे दिन ये आत्मा है, वो आत्मा है, यही पुरुषार्थ किया बाबा ने। कभी सोचा, कभी बोला, कभी लिखा, लेकिन सारे दिन वो एक, ये आत्मा है, मैं आत्मा हूँ, इसको जैसे बाबा ने अंदर बिठाया। और उससे क्या हुआ, है ना, रूहानी दृष्टि, रूहानी वृत्ति, है ना, हंस वृत्ति बनी, हर एक के गुण देखने की वृत्ति, हर एक के लिए स्नेह रखने की वृत्ति बनी। तो बाबा कहते हैं ये जो ज्ञान का विचार सागर मंथन है, ये सारे दिन चलना चाहिए। मैं कौन हूँ, मेरे गुण क्या है, है ना। और जितना चिंतन मंथन चलता है वो जैसे बुद्धि में समा जाता है। और जब भी हम अपने बारे में सोचें ना, तो हमें ये देह नहीं, बस एक चमकता सितारा याद आए, है ना। अभी जब आप सोचते हैं अपने विषय में तो आपकी सेल्फ इमेज क्या है? एक देह भी आती है ना बुद्धि में, ये देह है। लेकिन बाबा कहते हैं इतना विचार सागर मंथन करना है कि जब भी अपने विषय में सोचें एक शांत स्वरूप पवित्र सितारा आत्मा ही नजर आए। और जब ऐसा होगा तो अन्यों के साथ भी जब बैठेंगे, उठेंगे, संपर्क संबंध में आएंगे तो उनके अंदर भी क्या दिखाई देगा? जागती ज्योत, जगमगाती ज्योति, है ना, सितारा आत्मा। और जब उनको उस रूप से देखेंगे तो जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, उनको भी आत्मिक स्थिति में स्थित कर देंगे।
है ना। बाबा ने आज कहा ना, किसी को शरीर रूप में देखते हैं तो फिर उसको भी शरीर ही याद आएगा, है ना। कोई आपके धन को देखता है, कोई आते ही देखे कि ये गरीब हैं, इनके यहाँ पे है ना ये नहीं है वो नहीं है, तो आपकी भी, आपका भी अटेंशन कहाँ चला, चला जाता है, अपने धन की तरफ, है ना। कोई आपसे मिला, वो आपकी गाड़ी देख रहा है तो आप भी गाड़ी देखने लगते हैं। <laughs> कोई आपके कपड़े देख रहा है तो आप भी कपड़े देखने लगते हैं, होता है कि नहीं, है ना। हम अपनी दृष्टि से अन्य को भी उस स्मृति में स्थित करते हैं। अगर आप किसी ऐसे के साथ रहते हैं जो सारे दिन आपकी कमियां देखता है तो आप भी अपनी कमियां देखना शुरू कर देते हैं, होता है कि नहीं। मुझे एक बार एक बहन आई थी तो मुझे कहती थी कि मेरी शादी हुई ना दीदी, तब मेरे उससे पहले मेरे पिता हमेशा हर बात में मेरे, मेरी राय लेते थे। जैसे कोई भी सामान लेना हो, कुछ भी करना हो तो मुझे पूछते थे ये अच्छा लग रहा है, वो अच्छा लग रहा है। जिस पर मैं हाथ रख देती थी वो ही लेते थे और हमेशा कहते थे तेरी पसंद बहुत अच्छी है। लेकिन जब शादी हुई तो युगल ना कोई भी चीज़ खरीद के लाती ना तो कहते ये क्या ले आए, कोई तमीज़ नहीं है तुम्हें शॉपिंग करने की, मुझे लेकर जाया करो, पूछ के ख़रीदा करो, है ना। तो कहती अभी तीन साल में ऐसा हाल हो गया है कि बच्चे का एडमिशन कराना है, लेकिन मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं अपने बच्चे के लिए एक स्कूल भी चुन सकती हूँ, और उस कारण से अभी हस्बैंड की पोस्टिंग बाहर है, लेकिन मुझे कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि मैं स्कूल चुन सकती हूँ, तो बच्चा एक साल लेट एडमिशन लेगा। <laughs> लेकिन मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है अभी, मुझे, मुझे फेथ ही नहीं है, मैं एक रुमाल तक खरीद नहीं सकती अब, मेरा इतना कॉन्फिडेंस लूज़ हो गया है। तो आप सोचो कि कोई बार बार अवगुण देखता है तो उस पर ध्यान चला जाता है। तो बाबा कहते हैं लेकिन हर एक वही देखता है जो वो अपने अंदर देखता है, है ना। अगर दूसरे को कोई क्रिटिसाइज़ कर रहा है तो इसका मतलब वो अपने लिए भी बहुत क्रिटिकल थिंकिंग करता है, इसलिए वो आपको भी देखकर क्रिटिसाइज़ करता है। इसीलिए बाबा कहते हैं अन्य को आत्मा देखना तभी होगा जब हम स्वयं को सारे दिन विचार सागर मंथन करेंगे। मैं आत्मा हूँ, सितारा हूँ, ये देह तो जैसे होते हुए भी है नहीं, है ना। मैं एक शांत स्वरूप, स्नेह स्वरूप, पवित्र आत्मा हूँ। जब अपनी आत्मिक स्थिति में, आप आत्मिक लाइट में अपने आप को बार बार देखेंगे और पक्की वो धारणा हो जाएगी ना, तो हर एक को देखते हुए आपकी दृष्टि आत्मिक होगी।
मेल फीमेल की भी दृष्टि नहीं जाएगी, है ना, ऊंचे नीचे की भी दृष्टि नहीं जाएगी, कद काठी की भी दृष्टि नहीं जाएगी, कोई भी दृष्टि नहीं, सिर्फ आत्मा। और जैसे आप उसे देखेंगे वो भी उस स्मृति में स्थित होते जाएंगे। तो बाबा कहते हैं इसलिए विचार सागर मंथन करो। फिर दूसरी चीज़ मेरा बाबा, है ना, विचार सागर मंथन में दूसरे पॉइंट मेरा बाबा। आप सोचो दुनिया में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है वो आज क्या है? अकेलापन, अप्राप्ति की भावना, है ना, संबंध की कमी, स्नेह की कमी। और जब मेरा बाबा है तो बाबा कौन है? सर्व संबंधी और सर्व प्राप्तियों का सागर। और मेरा बाबा है सच्चा साथी जो एक सेकंड भी साथ नहीं छोड़ता। तो विचार करके तो देखो तुम्हें कौन मिला है, है ना, वो साथी जो कभी साथ नहीं छोड़ता, वो प्राप्तियों का सागर जिसके पास कोई अप्राप्ति नहीं है, वो जो सर्व संबंधों का सुख, जिस समय जिस संबंध का सुख चाहिए वो हमें देता है। और वो जो हमें ऐसा वर्षा देकर जाता है जो हमें कभी भविष्य की चिंता नहीं करनी पड़ेगी। तो ऐसा बाबा मेरा है, ये विचार करें तो आत्मा के अंदर कितनी खुशी, आज इसलिए बाबा कहते हैं मस्ती छा जाएगी, है ना, क्योंकि खुशी से भी ऊपर उस आत्मा की अवस्था होगी। लेकिन विचार करते हो मुझे कौन मिला है, मेरा साथी कौन बना है, मुझे कौन पढ़ाता है। परम पिता परम शिक्षक सतगुरु गति सदगति दाता मुझे पढ़ाते हैं। तो बाबा कहते हैं लेकिन विचार करके ही नहीं देखते, है ना, विचार करते हैं परमात्मा मिल गया लेकिन अभी भी चेहरा कैसा है, जैसे कुछ खो गया हो। हाँ, <laughs> तो कैसे पता चले किसी को कि भगवान मिला है? हम्म, तो बाबा कहते हैं कि परिचय तो तब होगा ना जब अपने अंदर धारणा होगी कि मुझे भगवान मिला। हाँ, तो बाबा कहते हैं वो खुशी, वो नशा अपने अंदर विचार सागर मंथन करने से आएगा। और जो प्राप्ति स्वरूप होता है ना, सर्व प्राप्ति स्वरूप, उसको सिर्फ देना आता है, उसको कभी कुछ भी, है ना, मांगने की या लॉस की भावना नहीं होती। तो ऐसी आत्मा की खुशबू कैसी होगी, है ना, ऐसी आत्मा की खुशबू तो संतुष्टता की होगी, खुशी की होगी। तो बाबा कहते विचार सागर मंथन करो, मैं कौन और मैं किसका।
और फिर ड्रामा पर विचार सागर मंथन करें तो सोचो, है ना, सत अनादि स्वरूप में जाएं तो कैसा एकदम शांत और भरपूर स्वरूप, आदि स्वरूप में जाएं तो कैसा है, हारमोनी वाली दुनिया, है ना, ऐसी ऐसी दुनिया जहाँ अप्राप्त नहीं कोई वस्तु देवताओं के खजाने में। पूज्य स्वरूप में जाएं तो अपना दातापन इमर्ज हो जाए। तो ड्रामा पर चिंतन करें, ड्रामा पर विचार सागर मंथन करें तो फिर कितने सारे गुण इमर्ज हो जाएं। और सबसे बड़ी बात, ड्रामा पर जब विचार सागर मंथन करते हैं तो फुल स्टॉप लगाना आ जाता है। क्यों? क्योंकि ड्रामा तो बना बनाया है। <laughs> ड्रामा तो बना बनाया है ना। आप क्या क्यों करें, कुछ भी करें, लेकिन जो है सो है। हर पाँच हज़ार वर्ष में यही होता है। <laughs> आप कितना भी उसमें दिमाग लगाएं, ये अच्छा है, बुरा है, सही है, गलत है, न्याय है, अन्याय है, है ना, लेकिन कुछ नहीं है, ये ड्रामा है। <laughs> ये ड्रामा है, ये और कुछ भी नहीं है। तो बाबा कहते हैं कि ड्रामा पर विचार सागर मंथन करें तो जैसे सदा खुश और कल्याणकारी ड्रामा की स्मृति रखें कि ड्रामा कल्याणकारी है, क्योंकि बाबा को पसंद है ड्रामा तो मुझे भी पसंद है। तो फिर ड्रामा के प्रति भी, हर सीन के प्रति भी हमारी वृत्ति क्या हो जाएगी, ये कल्याणकारी है। तो बाबा कहते हैं ये जो विचार सागर मंथन है, इससे बहुत रूहानियत की खुशबू आती है। लेकिन जब तक, है ना, मन बुद्धि फ्री ना हो और पवित्रता ना हो, है ना, पवित्रता आती है श्रीमत पर चलने से। आज बाबा ने कहा ना, पोता मेल देना पड़ेगा, पवित्र बनना पड़ेगा, है ना, कामजीत मोहजीत बनना पड़ेगा। अगर नहीं बनेंगे, पुरानी दुनिया की पुरानी दुनिया के रस्म रिवाज, पुराने संस्कारों से अगर नाता नहीं तोड़ेंगे तो क्या विचार सागर मंथन करेंगे? कुछ नहीं, है ना। और विचार सागर मंथन ही नहीं करेंगे तो क्या मक्खन निकलेगा और क्या खुशी होगी और क्या खुशबू आएगी। तो इसीलिए सबसे पहला अटेंशन कि मैं जीते जी मरा हूँ या अभी भी पुरानी दुनिया, जैसे भक्ति में करते थे ना कि मैं मैं ये फलाना, मेरा ये, और बाबा तुम आकर मेरा ठीक कर दो, है ना। बाबा कहते नहीं, मेरा ठीक करने, तुम्हारा ठीक करने मैं नहीं आया हूँ, तुम मेरे बनो, <laughs> मैं इसलिए आया हूँ, है ना। बाबा कहते हैं तुम मेरे बनो इसलिए आया हूँ, तुम्हारा ठीक करने नहीं आया हूँ, तुम्हारा मैं और मेरापन बना रहे इस आशीर्वाद के लिए नहीं आया हूँ। मैं आया हूँ कि तुम मर्जीवा बनो, मैं और मेरे को तेरा करो, है ना। और तेरा करेंगे तो जब वो मेरा हो गया तो मैं संभालूंगा, है कि नहीं? बाबा कहते तुम्हारा नहीं संभालूंगा, मेरा कर दोगे उसे तो मैं संभालूंगा। <laughs> तुम मेरे तो तुम्हारा सब मैं जिम्मेवारी लूँगा, है ना। तुम निमित्त बन बस कार्य करना, लेकिन तुम तो मेरे बनो। लेकिन हम कहते नहीं, हम इनके रहेंगे, तुम भी मेरे को संभालो, ऐसा ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। <laughs> तो इसलिए वो खुशबू नहीं आती। और अगर इतनी रूहानियत की खुशबू हो तो मैं समझती हूँ कि जो बाबा का बाबा का जो लक्ष्य है, है ना, वो तो कब का पूरा हो जाए, क्योंकि खुशबू ही तो फैलानी है। जहाँ रूहानियत की खुशबू होगी तो नया संसार क्या है, उसी खुशबू से भरा संसार है। तो ये पहली चीज़। दूसरा, बाबा आज हमें कहते हैं कि जहाँ हिम्मत है और निर्भयता है वहाँ बाबा की मदद मिलती है, है ना। लेकिन हिम्मत और निर्भयता किसमें है ना? तो हिम्मत और निर्भयता दिखानी है श्रीमत पर चलने में, है ना। जब हम श्रीमत पर चलते हैं, क्योंकि देखो जहाँ रावण की मत पर चलते हैं वहाँ हमें बहुत हिम्मत देने वाले मिल जाते हैं, है ना। वहाँ हमें कोई विरोध नहीं होता। रावण की मत पर चलेंगे तो कोई विरोध होता है? रावण की मत पर चलने में आजकल तो है ना कोई डर नहीं, कोई विरोध नहीं। आजकल तो आप जिसको सोचते भी नहीं थे ना, वो आपको रावण मत में धक्का मार देते हैं, है ना, कि आप जाओ हम आपको सपोर्ट करेंगे, है ना। मुझे एक माता कहती थी, मेरी सास कहती है कि पति के साथ बैठ के शराब क्यों नहीं पीती हो, है ना, उसका भी थोड़ा दिल बहलेगा, उसकी भी है ना दिल इधर उधर नहीं भागेगी, तो तुम पति के साथ बैठ के शराब पियो। <laughs> तो कहती थी अब दीदी सास बिठा के बोलती है कि पति के साथ शराब पियो, तो आप बताओ क्या कहें और, है ना। तो ये क्या है कि आजकल तो रावण मत पर चलने में हिम्मत नहीं चाहिए, निर्भयता नहीं चाहिए। रावण मत पर चलने में तो हर एक कोई साथ देता है, लेकिन हिम्मत की बात तब आती है जब हम श्रीमत पर चलते हैं। श्रीमत पर चलते हैं तब बात आती है माया की। माया तभी सामना करती है जब हम श्रीमत पर चलते हैं, तभी माया डरावना रूप लेकर आती है, है ना। लेकिन बाबा ने क्या कहा है, माया पेपर टाइगर है, है ना। वो आएगी, लगेगी जैसे टाइगर है, तुम डरना मत <laughs> है ना। तो जैसे ही आप कदम बढ़ाएंगे, कोई भी हिम्मत का कदम बढ़ाएंगे, मानो आप पवित्र रहने का कदम बढ़ाएंगे, तो माया आ जाएगी, है ना, आपको डराएगी, है ना, हम छोड़ देंगे, हम ऐसे कर देंगे, हम तुम्हें सब जगह बदनाम कर देंगे, चलो पंचायत बुलाते हैं, चलो ये होगा वो होगा, तो कितनी सारी बातें, है ना। और क्या कहते हैं, तुम्हारे सेंटर पे फ़ोन लगाते हैं, कौन तुम्हें ये बातें सिखा रहा है <laughs> तो ये सारी बातें माया इस प्रकार से आती हैं। पवित्र बनने में ये वाली बातें आती हैं, बाहर से भी आती हैं, है ना, परिवार, लौकिक परिवार से भी आती हैं, मित्र संबंधियों से भी आती हैं, और अपने संस्कारों से भी कई बार आती है, है ना। कई बार कोई कुछ कह नहीं रहा, लेकिन अपने अंदर ही भय लगता है, ऐसा करेंगे तो ऐसा ना हो जाए, क्योंकि जिस समाज में वो रहते हैं उसी से ही तो हम भी आए ना, तो हमारे अपने संस्कार भी वैसे ही हैं, है ना। कई बार तो मैंने देखा है कि कई आके बहुत बड़े बड़े वर्णन करते हैं ना कि अभी पवित्रता में इसलिए नहीं चलते, उसलिए नहीं चलते, तो उनको पूछो कि किसी ने आपको कभी कहा है कुछ, तो कहेंगे नहीं कहा नहीं है, लेकिन हम उनकी नेचर को जानते हैं ना, फिर कल वो बात उठेगी, फिर कल वो प्रॉब्लम आएगी। तो कई बार तो सामने वाले ने कुछ कहा भी नहीं है, लेकिन अपने ही संस्कारों में इतनी लोकलाज है, अपने ही संस्कारों में इतना भय है कि हिम्मत का कदम नहीं उठाते, है ना। तो कई बार बाहर से बातें आती हैं और अपने संस्कारों से बहुत सारी बातें आती हैं, तो हिम्मत का कदम नहीं उठाते। और फिर बाबा कहते हैं कि जब तुम हिम्मत का कदम उठाओगे ही नहीं तो मदद का अनुभव करोगे कैसे <laughs> है ना। अब बाबा कोई अपने आप तो बना नहीं देगा, क्योंकि बात है सारी कि कर्म की गति है, है ना, जो हम करेंगे सो पाएंगे। अब बाबा तो हमें प्रेरणा दे रहा है, लेकिन एक कदम भी हम नहीं उठाएंगे तो बाबा हमें मदद करेगा कैसे? कोई उठा के तो आपको स्वर्ग की गद्दी पे नहीं बिठाएगा ना, हाँ, खुद ही चल के जाना पड़ेगा ना। <laughs> तो हम क्या कहते हैं, है ना, जैसे भक्ति में कहते हैं ना, भगवान का बुलावा आएगा तो चले जाएंगे, भगवान कहेगा तो कर लेंगे, भगवान की मर्जी होगी तो हो जाएगा। अरे भगवान की मर्जी यहाँ तो है ना, वो रोज़ आपको मुरली सुना रहा है, प्रेरणा दे रहा है, लेकिन आप सोचें कि भगवान ही आपके लिए कर ले और बन जाए, ऐसा तो नहीं होगा। तो बाबा तो हमें प्रेरणा दे रहे, लेकिन हिम्मत का कदम स्वयं उठाना पड़ता है। कई तो यहाँ तक ऐसे भी हैं कि आज तक भोजन शुद्ध करने का भी कदम नहीं उठाते।
है ना। और उसमें कहीं ना कहीं अपने संस्कार स्वभावों की बात होती है, कहीं ना कहीं बाहर की बातें होती हैं, लेकिन अगर आप कदम नहीं बढ़ाएंगे तो बाबा मदद कैसे करेगा ना। मैं आपको एक माता की बात बता रही थी ना पहले भी कि मुझे रिसेंटली सुना रही थी कि आ, कहती कि भोजन शुद्ध रखा है मैंने, तो फिर आ, बेटे के यहाँ गई थी विदेश में, तो अब क्या है कि बेटे के यहाँ गई थी तो युगल भी गए थे। अब युगल नॉर्मली थोड़ा नाराज़ रहते हैं कि ये भोजन शुद्ध करती है, खाती नहीं है हमारे साथ, लेकिन मैंने उस बात को कभी इतनी वैल्यू नहीं दी। लेकिन अभी बेटे के यहाँ गई थी तो मैंने बाबा को कहा, बाबा देखो अभी आप लाज रखना और मैं तो खाऊंगी नहीं, लेकिन आप संभाल लेना, है ना। लेकिन मेरा इरादा पक्का है कि कुछ भी हो जाए मेरा भोजन शुद्ध ही रहेगा। तो कहती कि एक बार बेटा ऐसे रेस्टोरेंट चलो, रेस्टोरेंट चलो, एक बार तो चलो, पूरा महीना रहे हो, एक बार भी नहीं जाओगे क्या, ऐसे कर कर के वो ले गया। तो जब हम बैठे टेबल पे तो मुझे आया कि बाबा अभी ना अगर खाना सामने भी सर्व भी हो गया तो भी मैं नहीं खाऊंगी, और फिर मैं लास्ट में बोल दूंगी और उस बात से जो भी होगा होगा, मूड ख़राब हो तो हो। लेकिन वो कहती कि मैंने इतना पक्का जो इरादा रखा ना दीदी, तो जैसे ही वो सर्व करने आया तो मेरे युगल जो कभी भी मेरा साथ नहीं देते वो बोल पड़े, पता नहीं है क्या ये खाती नहीं है, इसकी थाली में क्यों डाल रहे हो, है ना, इसको फ्रूट लाई होगी खा लेगी अपना थाली में बैठ के यहाँ पे, कोई बात नहीं, है ना। तो ऐसे करके, और बेटा भी वहाँ पे चुप हो गया क्योंकि पिताजी बोल पड़े <laughs> तो और क्या कहता। तो कहती इतनी पीसफुली दीदी वो ख़त्म हो गया। लेकिन मैंने यही देखा कि अंत तक हिम्मत तो रखनी पड़ती है, है ना। अंत तक भय नहीं लगा मुझे कि अगर ऐसा हो गया तो मेरी मर्यादा भंग हो जाएगी। मुझे ये पता था कि मेरी मर्यादा तो भंग नहीं होगी, भले कुछ भी हो जाए, मुंह तो मेरा है <laughs> है ना, फाइनली खाना या ना खाना तो मेरे ही ऊपर है। तो ये मुझे पूरा पक्का था कि ये जो बाबा का तन है अभी इसमें कुछ भी अशुद्ध नहीं जाएगा। तो बाबा कहते हैं ये हिम्मत हमें रखनी होती है, और अगर हम हिम्मत नहीं रखेंगे तो बाबा की मदद कैसे देखेंगे। आज मैं इतना सुंदर एग्जाम्पल आपको क्यों सुना रही हूँ, क्योंकि वो माता ने हिम्मत रखी। अगर वो नहीं रखती तो ये एग्जाम्पल नहीं होता, हमें कभी पता ही नहीं चलता बाबा मदद करता है, है ना। तो बाबा कहते हैं कि ये मदद का अनुभव तब होता है जब हिम्मत रखते हैं। अब आप देखो, एक होती है स्वपुरुषार्थ में हिम्मत, वो भी एक बड़ा पायदान है, लेकिन उससे भी बड़ी हिम्मत रखनी होती है सेवा में।
क्योंकि सेवा में तो पुण्य का खाता बनता है। और आप सोचो कि सतयुगी बनने में माया इतना तंग करती है तो सतयुगी राजा बनने में कितना तंग करेगी, है ना। <laughs> क्योंकि एक तो आप स्वर्ग जा रहे थे, वो भी चलो ठीक था, अब आप स्वर्ग में राजा बनेंगे तो माया तो नाक में दम करेगी। <laughs> तो जब आप स्वर्ग की राजाई की बात सोचते हैं, और राजा कौन बनेगा? जो सेवा करेगा। तो जब सेवा करने जाते हैं ना, तब तो अलग ही लेवल के पेपर आते हैं, है ना। क्योंकि आप ज्ञान योग कर रहे हैं चुपचाप, वो भी ठीक है, लेकिन आप कुछ भी सेवा में लगाएंगे तो वहाँ पर बहुत विघ्न आएंगे, है ना। से और सेवा में जैसे ही आपका तन मन धन लगना शुरू होगा, कई प्रकार के विघ्न, है ना, लौकिक से अलौकिक से <laughs> कई प्रकार के विघ्न आते हैं। और जैसे जैसे आप और बड़े राजा बनेंगे तो और भी बड़े बड़े और बड़े आश्चर्यवत विघ्न आते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं उस सब में आपको डरना नहीं है। और आप डरेंगे नहीं, आप हिम्मत रखेंगे तो बाबा की मदद तो आपको मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन आपको सहयोग भी मिलेगा, है ना, सहयोग भी मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप अकेले अंत तक अकेले ही चलते रहेंगे, अकेले ही मरते रहेंगे, ऐसा नहीं है, है ना। मार्ग इतना सुंदर है कि एक समय आएगा जब बहुत विघ्न पड़ते हैं ना, तो एक समय आता है जब आपको लगता है कि शायद मैं और मेरा बाबा ही है और कोई है नहीं, है ना। लेकिन देखो, कोई सामने से आके आपकी मदद नहीं करता, है ना। ये बड़ी सुंदर बात है, आ, है ना, <laughs> इस पूरे मार्ग की, कि कोई सामने से आके आपको हिम्मत नहीं भरेगा, मदद नहीं करेगा। एक समय ऐसा भी आता है जब आप सेवाओं में आगे बढ़ते हैं ना, कि आपको लगेगा बस मैं हूँ और मेरा बाबा है और कोई है ही नहीं, मेरा कोई भी साथ नहीं दे रहा, सभी मुझे गलत कह रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे आप हिम्मत दिखाएंगे, आपको सिर्फ बाबा का नहीं, सहयोगियों का भी साथ मिलेगा। और बाबा कहते हैं वो सहयोग भी आपको और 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 आगे बढ़ाएगा। लेकिन बाबा कहते हैं वो जो अगर आप इंतज़ार करेंगे ना और दुख मनाएंगे, है ना, कई ऐसे होते हैं दुख मनाते हैं, हमने तो उनका इस समय साथ दिया था, हमने वो तो बड़ी बड़ी बातें करते थे कि हम किसी का साथ नहीं छोड़ते, लेकिन ऐसी बात में हमारा तो साथ छोड़ दिया, हमें तो किसी ने पूछा नहीं, किसी ने सहयोग नहीं दिया। तो उस समय पर आपको अपने आप को पूछना है, आपको राजगद्दी शेयर करनी है क्या? नहीं करनी है ना, आपको अकेले राजा बनना है ना <laughs> कि दो को बिठाएंगे पार्टनरशिप में, नहीं ना, आपको अकेले राजा बनना है। तो जब अकेले राजा बनना है तो अकेले बीड़ा उठाना है।
ठीक है, तो उस समय आप किसी का इंतज़ार नहीं करो, लेकिन आप जानो कि आप हिम्मत का कदम बढ़ाएंगे ना तो आपके साथ साथ सहयोगी भी आएंगे, सब कुछ होगा। और सबसे बड़ी बात है, सहयोगी की भी क्या बात है, हमारे साथ बाबा है ना, बाबा हमारे को आगे बढ़ा रहे हैं। हमें राजा बनाने की जिम्मेवारी बाबा की है, किसी और की नहीं है। क्योंकि बाबा को राज्य नहीं करना है, लेकिन कोई और अगर हमारे साथ में जिम्मेवारी लेगा तो वो साथ में राज्य करेगा, ठीक है ना। तो हमें उसको शेयर नहीं करना है। <laughs> तो अपनी हिम्मत दिखानी है, निर्भय रहना है। किस बात का भय है? जब मैं आत्मा हूँ और मेरे साथ बाबा है तो भय किस बात का है, है ना। और जो इस प्रकार से आगे बढ़ते रहते हैं, है ना, हिम्मत दिखाना, निर्भय होना माना आगे बढ़ना। अगर हम अगर हम ये कहें हम हिम्मत दिखा के पीछे रह गए, ऐसा नहीं। हिम्मत दिखाएंगे तो आगे बढ़ेंगे। जब आप पुरुषार्थ में, सेवा में निरंतर आगे बढ़ते चले जाएंगे ना, तो सारे विघ्न समाप्त हो जाएंगे। आपको बाबा की आशीर्वाद और कई आत्माओं का सहयोग और उनकी भी दुआएं जैसे आगे बढ़ाती बढ़ाती चली जाएंगी। तो इस नियम को भी हमेशा समझना। लेकिन आप हिम्मत छोड़ देंगे, आप कमज़ोर संकल्पों में गिर जाएंगे, आप ब्लेम और क्रिटिसिज्म में चले जाएंगे, तो फिर कुछ भी नहीं होगा, है ना। फिर अंत में बाबा आपको पूछेगा, इतनी मुरली सुनी क्या? कुछ नहीं, है ना, इतनी मुरली सुनी कुछ समझ में नहीं आया था क्या? हाँ, फिर आप बाबा को कहेंगे, देखो एक बार जानकी दादी के पास ना एक बहन गई और उसने कहा कि वो उस बहन ने मुझे धोखा दे दिया। तो दादी ने क्या कहा पता है? तुम ज्ञान सागर की संतान हो, तुमने धोखा खाया क्यों? <laughs> तुमने धोखा खाया क्यों? तुम्हें समझ नहीं आता है ना, माया की परख नहीं है। तो इसीलिए ये जो माया हमें धोखा देने आती है ना, माया बहुत विकराल रूप लेके आती है। लेकिन बाबा ने कहा ये पेपर टाइगर है, तो उससे डरना नहीं। लेकिन अगर हम डर गए तो इसका मतलब हमने कुछ नहीं समझा है, हमने मुरलियाँ नहीं सुनी है, हमें ज्ञान नहीं समझ में आता है। और जब ज्ञान ही नहीं समझ में आता है तो अच्छा ही ना, प्रजा ही बनेंगे, फिर राजा कहाँ से बनेंगे? <laughs> ठीक है ना। ओके, ओम शांति।